Hello students, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी news निकल करके सामने आ रही है NTA UGCnet की तरफ से NTA UGCnet ने अपनी जो detailed date sheet है वो release कर दी है और आपनों को पता भी चल गया है कि sociology का exam कब है तो आप लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि Saturday को दोपहर में 3 बजे मैं comprehensive test 4 लेकर के आ रहा हूं उसे जरूर से अटेंड कीजिएगा students जो आने वाले 20 दिन हैं उसमें आपको कैसे तैयारी करनी हैं ये भी आपको वहाँ से पता चल जाएगा और आपकी तैयारी कैसी है ये भी आपको पता चल जाएगा लेकिन इसके लिए क्या करना होगा आपको जो comprehensive test मैं लेकर के आता सटाडे को दोपहर में तीन बजे उसे अटेंड करना होगा और अपने score को मेरे साथ share करना होगा उसके बाद मैं आप लोगों की ranking देता हूँ और फिर उसके बाद आप ये पता कर सकते हैं कि competition में जो दूसरे students हैं उनके competition में आप कहां stand करते हैं आईए देख लेते हैं कि sociology क कौन सी डेट को एक्जाम sociology का है और कौन सी shift में sociology का एक्जाम है बहुत सारे students को confusion होता है shift और date में तो ये देखें ये डेट दी हुई है NTA UGC net ने अपनी website पर आप देख सकते हैं तो 13 दिसंबर को 13 दिसंबर को sociology यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि यह sociology दिखा हुआ है एक मिनिट मैं कलर जो है थोड़ा चेंज कर लेता हूं यह देखिए ठीक यह है sociology 66 नंबर पे है यह ठीक 66 नंबर पे यह शिप्ट जो है second shift में sociology का एक्जाम होगा सुबह वाली शिप्ट में नहीं होगा दोपेहर वाली shift में sociology का एक्जाम होगा 13 दिसंबर यानि कि अभी से 20 दिन बचे हैं और अगर आप चाहते हैं कि मैं यह ऐसा एक वीडियो बना दूँ जिसमें कि 20 डेज में आप किस तरह से sociology की तैयारी करें जिससे कि आपका net और जैरेफ का सपना पूरा हो सके तो इसी वी comprehensive test नहीं देखे हैं तो इसको देख लीजेगा और उसके score को भी मेरे साथ share जरूर कीजिएगा thank you very much students आशा करता हूँ कि अब आप लोगों की तैयारी और अच्छी तरह से चलने लगेगी अभी भी आप बहुत मेहनत कर रहे हैं लगतार प्रयास कर रहा हूँ ठीक और अब और ज़्यादा हमें मेहनत लगानी होगी क्योंकि 20 दिन बचे हुए हैं और जो भी हुआ है ये भी बहुत माइने रखता है और यही जो दिन होते हैं यह deciding प्रिंसिपल हो जाते हैं कि आपको नैट होगा या जैयर एक होगा क्या आप आप कौलिफाइग करने वाले हैं तो मेरी पूरी उमीद है आप लोगों से कि आप लोग जैयर एक क्वालिफाइग करेंगे और मे मेरे short videos होते हैं उनसे भी 100% questions आने की संभावना रहती ही रहती है चलिए, thank you very much, all the best, अच्छे से पढ़ाई करो, दम लगा के पढ़ाई करो, और बस JRF को निकाल दो